बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबके दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। और आज जो है ना दावत है, मैंने अपने अम्मी अब्बू को दावत दी है फ़र्स्ट टाइम और रमज़ान में। तो मैंने कहा कुछ डिशेस बनाऊंगी, साथ आप लोग के साथ रेसिपी शेयर करूँगी। तो अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। चलिए रेसिपीज बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने चिकन बनाना स्टार्ट कर दिया, सिंपल ही चिकन बनाऊंगी। चिकन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने प्याज को ब्राउन कर लिया, उसमें ऐड कर दिया अदरक लहसुन का पेस्ट और दो मीडियम साइज़ के जो है ना प्याज मैंने ले लिए और टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया। अब इसमें वन टेबल स्पून जो है ना लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा कुटी हुई मिर्चें, थोड़ी सी थोड़ा सा ज़ीरा, वन टीस्पून बाकी चीज़ें कर लें और नमक वगैरह ऐड करके इसको मैंने अच्छे से फ्राई किया। फिर थोड़ा सा पानी लगा के इसको मैंने सही से भुना। अच्छा, जब मसाले की अच्छी सी खुशबू आने लगे ना, फिर मैंने इसके अंदर डाल दिया टमाटर, दो मीडियम साइज़ के टमाटर ऐड कर दिए और उसको मैंने दम लगा दिया जब तक टमाटर सॉफ्ट होते हैं। फिर मैंने इसके अंदर एक किलो चिकन ऐड कर दिया और इसको अच्छे से भून लिया। सिंपल मैं बनाने लगी हूँ सालन जो होता है शोरबे वाला, इतना ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा। चलिए, जब तक मैंने कहा चिकन थोड़ा सा होता तब तक मैं जो है ना loaded fries की जो है ना वो तैयार कर लेती हूँ रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने कहा थोड़ा चिकन डालो, फिर मैंने कहा नहीं अभी जो है ना मज़े का टेस्ट जो है ना इसी से आएगा। तो सबसे पहले मैं चिकन डाल दिया, उसको स्टीम कर लिया। जब कलर इसका चेंज हो ना, फिर हल्का सा ऑयल डाल दें, फिर इसको फ्राई करें अच्छे से। स्टीम करने से चिकन सॉफ्ट हो जाता है। अच्छा, आप जब बॉईल करके श्रेड करते हैं ना, फिर चिकन का टेस्ट सारा ख़त्म हो जाता है। तो आप अगर आप इस तरह से स्टीम करके सारे मसाले वगैरह डाल के आप फिर उसके छोटे छोटे पीसेस करें, फिर बहुत मज़े का टेस्ट होता है। अब मैंने इसमें कुटी हुई लाल मिर्चें, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्चें, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ज़ीरा मसाला ऐड करके इसको अच्छे से भून लिया। हल्का हल्का से डालें, जैसे अगर बहुत ज़्यादा आपने यूज़ करें तो बस थोड़ा थोड़ा सा ही डालें। तो ये इसको अच्छे से भूनने के बाद चिकन इस तरह हो गया। फिर इसके छोटे छोटे पीसेस मैंने कर लिया। साथ fries को ना सिर्फ दो मिनट के लिए बॉईल दिलाऊंगी। ये जो मैंने आलू काटे थे ना fries के लिए, loaded fries के लिए, इसको बस दो मिनट बॉईल दिला के फिर इसको पानी सारा निकाल लेना है, फिर इसको ड्राई करना है। तो ड्राई करने के लिए आप कोई भी टॉवल ले लें और इस तरह से अच्छे से ड्राई कर लें।
जब ये अच्छे से ड्राई हो जाए, बिल्कुल साफ़ सुथरा तो इसको दोबारा से उसी बाउल में डालें और इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा छिड़क लें। अगर आपके पास आटे का सॉरी चावलों का आटा है वो छिड़क लें। अगर आपके पास कॉर्न फ्लोर है तो वो लगा लें, तो इतना ज़बरदस्त ये हो जाएगा। अब इस स्टेज पे ना आप इसको पूरे महीने के लिए फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो मैंने तो अभी बनाने थे तो मैंने किया इसको रख दिया साथ, और मैंने कहा तब तक जो है ना loaded fries की बना लूँ मैं सॉस। तो <laughs> बटर मैंने बहुत निकालने की कोशिश की, वो पूरा ही निकल गया, टूट ही नहीं रहा था। फिर मैंने कहा आप लोगों को बता दूँगी कि ये टूट रहा नहीं था, इसलिए मैंने पूरा ही उठा के इसमें मेल्ट कर लिया। अच्छा, टू टेबल स्पून बटर ले लिया और वन टेबल स्पून जो है ना यहाँ पे मैंने मैदा ले लिया। इसको थोड़ा सा भूनने के बाद साथ ही हम दूध ऐड कर देंगे जितना कंसिस्टेंसी बनेगी। मेरी तो एक कप से बन गई थी ना, तो साथ ही इसको मिक्स करेंगे, लम्प्स इसके अंदर ना रहे जो मैदे के हैं, तो ये सॉस बनेगी। और अगर आप पिज़्ज़ा सॉस बनाना चाहें वो भी आप बना सकते हैं। थोड़ा सा मायोनीज़ लें, थोड़ा सा केचप, थोड़ा से कुटी हुई मिर्चें, थोड़ा सा सूखा धनिया पाउडर, तो वो वो सॉस भी बन जाती है। मैंने वो नहीं बनाई, बस ये बनाई थी। अब इसमें ना थोड़ी सी काली मिर्चें और थोड़ा सा नमक ऐड करके मेरी सॉस रेडी है। चलें इसको भी ना साइड पे कर लेंगे। ये वाली कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अगर बाद में हम देखें कि ये थिक हो गया तो थोड़ा सा दूध इसमें ऐड करके ना तो आप लोग इसको थिन भी कर सकते हैं मतलब। अब इसमें मैंने थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ ऐड कर दी है, और अगर आप चाहें तो वैसे ही मेल्ट कर लें, बेक कर लें, उसके ऊपर डाल के मैंने इस, इसी के अंदर डाल दिया। तो ये loaded fries की जो है ना सॉस रेडी हो गई थी। तो मैंने कहा जब तक अफ्तारी के करीब करीब जो है ना मैं fries जो है ना वो फ्राई करूँगी, तो उससे पहले मैंने कहा पुलाव बना लूँ। तो यहाँ पे मैंने ना मटर वाला पुलाव बनाया, बस हाफ़ अनियन इसके अंदर डाला जो सिंपल ही होता है। और बस अम्मी को मैंने बुला लिया था यहाँ पे ना, बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी जब से मेरा भाई गया, तो उनको ना बहुत ज़्यादा टेंशन हो और ज़रा अकेली हो गई थी घर पे। बस पीछे चार बंदे बच्चे हैं, तो मैंने कहा अम्मी इधर ही आ जाएँ, मैं तो नहीं आ सकती घर छोड़ के। तो फिर मैंने उनको इधर ही बुला लिया और इतने अरसे के बाद जो है ना वो आई हैं हमारे घर, तो मैंने कहा अच्छे से उनका welcome करूँ। देखिए अपने माओ का भी ख्याल रखा करें जैसे वो आपका ख्याल रखती हैं, जहाँ भी हों आप जैसे भी हों। अगर हमारे पेरेंट्स हमारा ख्याल रख सकते हैं तो हमें हमें भी चाहिए कि हम भी उनका थोड़ा सा ख्याल रखें। अगर तो इसके लिए ना मैंने फिर अपने हस्बैंड से बात की तो उन्होंने कहा कि अगर आप चाहती हो तो उनकी छोटी सी दावत कर लो, तो मुझे इतनी खुशी हुई माशाल्लाह से, फिर मैंने उनकी छोटी सी दावत कर ली। तो उसके बाद जो है ना ये मैंने दम पे लगा दिया था, मतलब बॉयल होने के लिए चावलों को रख दिया था। सिंपल ही बनाया, बस दो टेबल स्पून एक्स्ट्रा जो है ना मैंने उसके अंदर दही ऐड कर लिया था। अब यहाँ पे ना चना चाट सारी रेडी थी, सिंपल चना चाट जो होती है इसमें चाट मसाला डाल के मैंने इसके अंदर दही डाल दिया था और फिर इसको निकाल लिया था। शामी कबाब जो देखे ना मैंने पहले ऐसे निकाल के रखे हुए हैं, जैसे के बाद में ये फ्राई नहीं हो गया। बहुत गलती की मैंने, फ्रीज़ हुए हुए शामी कबाब जो है ना दो घंटे पहले मैंने निकाल के रख दिए थे।
आगे देखना मेरे साथ क्या हुआ था। तो मेरी सिस्टर ने ना उसने फ्रूट चाट बना ली तो मैंने कहा थोड़ी सी तो हेल्प होगी ना। और अफ्तारी पे जो रोटियाँ बनाती है वो अम्मी ने बना के दे दी। और बस इसी तरह से रल मिल के जो है ना काम कर लिया। तो फ्रूट चाट में ना उसने क्रीम डाली, थोड़ा सा मायोनीज़ और थोड़ा सा दही और थोड़ी सी चीनी डाल के फिर बनाई। तो इस फ्रूट चाट भी रेडी हो गई थी। फटाफट ही ना सारी मैंने चीज़ें बना ली, कुछ फ्रीज़ थी, कुछ जो है ना मैंने खुद ही बनाई और फ्री फ्रोज़न चीज़ों की रेसिपी आप लोगों के साथ मैंने शेयर की हुई है। तो अब शामी कबाब जो है ना फ्राई करने के लिए मैंने एक अंडा ले लिया, उसको अच्छे से फेंट लिया और देखिए फिर मेरे साथ हुआ क्या। <laughs> जैसे ही मैंने शामी कबाब उठाया तो वो तो उठाने के काबिल ही नहीं था क्योंकि मैंने उसको दो घंटे पहले ही निकाल के रख दिया और ये देखिए क्या उसकी हालत हो रही थी। फिर मैंने ना बड़े मुश्किलों से इसको एडजस्ट कर लिया और डाल दिया। मैंने कहा देखते हैं क्या होता है। तो मैंने ना पहले तो हल्की आंच पे इसको पकाया ना, बाद में फ्लेम जो है ना तेज़ करके ना इसको मैंने एडजस्ट कर लिया। पर बहुत बड़ी गलती थी। अब मैं ना अंडा ऐसे ही लगा रही हूँ बस उठा के। तो जब तेज़ आंच पे इसको पका के मैंने फ़्लिप किया तो ज़बरदस्त से फ़्लिप हो गए हैं। चलिए अफ्तारी का टाइम करीब आ रहा था तो मैंने ना fries जो है वो फ्राई कर लिए। इतने परफेक्ट जो है ना fries फ्राई होते हैं और यहाँ पे अज़लान भी हमारे साथ है किचन में, माशाल्लाह से। साथ ही अम्मी रोटियाँ बना रही थी, साथ ही मैंने बाउल रख लिया। मैंने कहा मुझे यहाँ पे ना एक शूट यहीं पे करना है। तो फिर अम्मी ने फ़ौरन ही रोटियाँ बना के फ़ौरन शेल्फ़ साफ़ कर दी और साथ fries निकाल रही थी, पकौड़े भी उन्होंने बनाए। मैंने बैटर बना के रखा था, बस फ्राई उन्होंने किए थे। तो माशाल्लाह से इतना सुकून मिला अम्मी के साथ, आराम सुकून से। बहुत मज़ा आया, बहुत ज़्यादा। अल्लाह ताला सबकी माओ को सलामत रखें और ज़िंदगी दें। अब fries डाल के ना गरम गरम फिर मैंने उसके ऊपर सॉस डाल दी और सॉस डालने के बाद जो है ना मैंने इसके ऊपर डाल दिया चिकन। चिकन को मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे फ्राई करने के बाद और इतनी मज़े की रेसिपी थी ना, इतना टेस्टी कि यकीन करें बस दिल कर रहा था बस यही खाएँ ना अफ्तारी में। अब ऊपर और सॉस मैंने डाल दी। अगर आप चाहें तो सॉस अलग डाल सकते हैं, चीज़ अलग डाल के इसको थोड़ी देर माइक्रोवेव कर सकते हैं, तो बहुत मज़े की जो है ना फिर भी बन जाती है। तो यहाँ पे दूसरी लेयर भी मैंने जो है ना क्रीम सॉस जो है ना ऐड कर दी थी। क्रीमी चीज़ी सॉस <laughs> जो मर्ज़ी आप इसको कह लें तो these are loaded fries, cheesy loaded fries. और उसके बाद ना मैंने ऊपर से इसको हल्का हल्का सा ना इस तरह से ग्रिल कर लिया। फिर कलर इसका चेंज हो गया थोड़ा थोड़ा सा और इतने मज़े का ही लग रहा था। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है मेरे चैनल को लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें और सब्सक्राइब किया करें प्लीज़, ताकि मैं कॉन्फिडेंटली जो है ना नई रेसिपीज़ जो है ना आपके साथ शेयर किया करूँ।
पता नहीं इतनी मेहनत भी करती हूँ, व्यूज़ अब फ़िलहाल नहीं आ रहे, इंशाल्लाह आएंगे, आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत है। जैसे आप मुझे सपोर्ट करेंगे। और बस ये बिल्कुल वाइट वाइट लग रहा था ना, तो मैंने कहा थोड़ी सी इसके ऊपर ग्रीन चिलीज़ जो है ना ऐड कर दूँ। अच्छा, हर बात मुझे ग्यारह मिनट में या दस मिनट में बोलनी पड़ती है, इसलिए एक बात छोड़ के दूसरी बात शुरू कर देती हूँ, क्योंकि मुझे हर बात आप लोगों के साथ शेयर करनी होती है। तो ये देखें मेरी जो है ना अफ्तारी जो तैयार हो गई थी अल्हम्दुलिल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह से। और दूध सोडा हमने रख लिया यहाँ पे, और साथ ही जो है ना टैंग बना लिया मैंने। और everything was nice, perfect and delicious. अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। शेयर तो मेरी वीडियो पे होते ही नहीं है ना, प्लीज़ शेयर भी कर दिया करें मेरी वीडियो को। और बस इतना ही आज के लिए। तो फिर जो है ना अफ्तारी वगैरह की, फिर नमाज़ वगैरह पढ़ी। नमाज़ पढ़ के फिर जो काम होता है हमारा पहले चाय का, तो हमने चाय पी ली और सब ने बैठ के मैं यहाँ पे ना आज हमने लेट कर दी चाय, क्योंकि मेरे हस्बैंड का वेट हो रहा था और वो ड्यूटी पे चले गए थे, वो हमारे साथ अफ्तारी में शामिल नहीं थे। तो फिर चाय में वो ना जल्दी जल्दी आ गए और शामिल हो गए। तो फिर वो चले गए चाय पी के, अल्लाह हाफिज़ कर आई मैं उनको। फिर मेरे हस्बैंड आइसक्रीम ले आए थे, फिर मैंने अपने बच्चों को काट के दी और मैंने कहा ना ऐसे काटूंगी <laughs> मैं, फिर वीडियो बनाऊंगी। मुझे बड़े मज़े की लगती है ये वाली वीडियो, मैं देखती रहती हूँ टिकटॉक पे। अभी नहीं, यूट्यूब चैनल बनाने से पहले देखती होती थी, अभी तो मुझे कोई ऐसी एक्टिविटीज़, ऐसा चीज़ें देखने का टाइम नहीं मिलता, इवन कि कोई ड्रामा भी नहीं देखा मैंने। फिर रात का टाइम था तो मैंने बच्चों का यूनिफॉर्म धो लिया था, रात के ग्यारह बजे का टाइम था। ऊपर मैंने ऑन कर लिया पंखा और सारी सफाइयाँ वगैरह करके everything was neat and clean. और किचन भी जो है ना वो मैंने अच्छे से साफ़ करके, किचन को वॉश करके फिर जो है ना बच्चों को सुला के मैं बाहर घूम रही थी। और देखिए किचन भी नीट क्लीन हो गया था। तो कल मिलते हैं न्यू व्लॉग के साथ। अगर आपको रेसिपीज़ अच्छी लगी तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। Thank you.